आज है 7 नवंबर 2024, दिन गुरुवार।
Welcome back to clean news MP. चलिए देखते हैं मध्य प्रदेश की 25 फटाफट बड़ी खबरों को। इससे पहले आप न्यूज को कहां से देख रहे हैं हमें कमेंट में बताना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही हमारे फेसबुक पेज को भी फॉलो करें। फेसबुक पेज का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है।
Budhni में घूमता रहेगा विकास का पहिया, सीएम मोहन और शिवराज ने वादा दोहराया। Budhni विधानसभा उपचुनाव में भाजपा की जीत तय करने के लिए मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव और केंद्रीय कृषि मंत्री शिवराज सिंह चौहान ने मोर्चा संभाला है। दोनों नेताओं ने बुधवार को पिपलानी और छिजगांव काछी में जनसभा कर भाजपा उम्मीदवार रमाकांत भार्गव के लिए वोट मांगा। दोनों ने Budhni का सतत विकास जारी रखने का वादा दोहराया। MP में फिर बढ़ेंगे जमीनों के दाम, पैंतीस सौ से अधिक लोकेशन पर दिसंबर से नया रेट होगा लागू। प्रदेश में पहली बार साल में दोबारा जमीनों के दाम में वृद्धि होने वाली है। प्रदेश की एक लाख बारह हजार लोकेशंस में से तीन प्रतिशत से अधिक यानी लगभग पैंतीस सौ लोकेशन में जमीनों के दाम में औसत शून्य दशमलव चौरानवे प्रतिशत की बढ़ोतरी होगी। वर्ष दो हजार चौबीस पच्चीस की शेष अवधि के लिए अचल संपत्ति के बाजार मूल्य गाइडलाइन के लिए बुधवार को हुई केंद्रीय मूल्यांकन बोर्ड की बैठक में इसका अनुमोदन किया गया। कृषि मंत्री शिवराज सिंह चौहान ने किसानों को दी खुली छूट, खर्चा देने का भी ऐलान। केंद्रीय कृषि मंत्री शिवराज सिंह चौहान ने एक बार फिर से किसानों को बड़ा ऐलान किया है। इस बार शिवराज सिंह चौहान ने किसानों को अपनी फसल बेचने के लिए छूट देते हुए कहा कि किसान जहां चाहें अपनी फसल ले जाकर बेच सकते हैं। इतना ही नहीं, फसल के अच्छे दाम के साथ ही शिवराज सिंह चौहान ने किसानों को मंडी आने जाने का खर्च देने का भी ऐलान कर दिया। कर्मचारियों की छत्तीस साल पुरानी मांग पूरी करेगी मोहन सरकार, सुगबुगाहट तेज। मध्य प्रदेश की मोहन यादव सरकार प्रदेश के कर्मचारियों और पेंशनधारियों की सालों पुरानी मांग पूरी करने की तैयारी में है। प्रदेश में करीब छत्तीस साल से कर्मचारी संगठन वेतन, पेंशन और सेवा नियमों से जुड़ी विसंगतियों को दूर करने की मांग कर रही है और अब सुगबुगाहट है कि मोहन यादव सरकार इसे ध्यान में रखते हुए बड़ा फैसला लेने वाली है। सरकार चार सीनियर अधिकारियों की एक कमेटी गठित करने जा रही है, जो कर्मचारियों की मांगों पर उनसे चर्चा कर सुझाव सरकार को देगी। MP के उन्नीस जिलों में बनेंगे बड़े सुपरमार्केट, 2000 स्क्वायर मीटर में विकसित होगा बाजार। मध्य प्रदेश के उन्नीस जिलों में बड़े सुपरमार्केट बनाए जाएंगे। ये नए बाजार 2000 स्क्वायर मीटर में विकसित होंगे। प्रदेश में ये बाजार केंद्र और राज्य सरकार मिलकर बनवाएगी। इन बाजारों में सब कुछ मिलेगा। प्रदेश की पुरानी कला संस्कृति के प्रतीक शिल्पकारी, चित्रकारी, खिलौने, मिट्टी और बांस से निर्मित चीजें भी बेची जाएंगी।
इंदौर से चलेगी भारत गौरव ट्रेन, दक्षिण भारत के तीर्थ स्थलों के कराएगी दर्शन। समय समय पर तीर्थ यात्रियों के लिए स्पेशल ट्रेन का संचालन करता रहता है। इस कड़ी में दक्षिण भारत के तीर्थ स्थलों की यात्रा कराने के लिए इंडियन रेलवे भारत गौरव ट्रेन चलाने जा रहा है, जिसका टाइम टेबल जारी कर दिया गया। ये ट्रेन इंदौर स्टेशन से चलाई जाएगी और नौ रातों व दस दिनों के टूर में यात्रियों को दक्षिण भारत के तिरुपति, रामेश्वरम, मदुरई, कन्याकुमारी और तिरुवनंतपुरम के प्रसिद्ध मंदिरों के दर्शन कराएगी। मध्य प्रदेश के हर थाने में साइबर डेस्क, जिले में साइबर थाना और राज्य स्तरीय कॉल सेंटर बनेगा। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन ने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के दुरुपयोग से बचने के लिए पुलिस को सतर्क रहने के लिए कहा। मंत्रालय में गृह विभाग की समीक्षा करते हुए उन्होंने कहा कि प्रदेश पुलिस को फ्यूचर रेडी यानी भविष्य के लिए तैयार रहने की आवश्यकता है। इसके लिए सूचना प्रौद्योगिकी की अद्यतन तकनीकों का उपयोग किया जाना चाहिए। भोपाल में प्रॉपर्टी की कीमतों में वृद्धि पर फिलहाल रोक। शहर में प्रॉपर्टी की कीमतों में वृद्धि पर फिलहाल रोक लगा दी गई है। अब प्रस्ताव की सरकार समीक्षा करेगी और जनता के हित को ध्यान में रखते हुए निर्णय लेगी। दरअसल पंजीयन विभाग ने जिले के 243 स्थानों पर अचल संपत्तियों की कीमतों में 5 से 200 प्रतिशत तक वृद्धि का प्रस्ताव तैयार किया था, जिसका विरोध पहले दिन से शुरू हो गया था। उज्जैन, नर्मदापुरम, शहडोल में भी खुलेगी पुलिस की फॉरेंसिक लैब, लंबित सैंपल्स की संख्या कम होगी। प्रदेश के उज्जैन, नर्मदापुरम, शहडोल जिला मुख्यालय में भी फॉरेंसिक सैंपल की जांच के लिए लैब शुरू करने का प्रस्ताव है। इनके शुरू होने से प्रदेश में फॉरेंसिक सैंपल्स की जांच की दस लैब हो जाएंगी। इनके खुलने से लाभ ये होगा कि एक से डेढ़ वर्ष में जांच के लिए सैंपल लंबित नहीं रह जाएंगे। देश भर में एक जुलाई से तीन कानूनों के नए स्वरूप में प्रभावी होने के बाद त्वरित न्याय देने का दावा किया गया है। दिव्यांगों, बुजुर्गों, दृष्टिबाधितों की राह सुगम करेंगी ये छड़ियां। दिव्यांगों, बुजुर्गों, दृष्टिबाधितों की राह सुगम करने के लिए इंदौर के पूर्व विज्ञानी ने तीन प्रकार की छड़ियां तैयार की हैं। ये मदद करने के साथ बाधाओं से भी बचाती हैं, आपात स्थिति में सुरक्षा भी देती हैं। ये रिचार्जेबल हैं। इनका वजन 300 ग्राम तक है। राजा रमन्ना प्रगत प्रौद्योगिकी केंद्र इंदौर के पूर्व विज्ञानी संजय खेर व उनकी टीम ने इसको तैयार करने के बाद प्रयोग के लिए कुछ संस्थानों को सौंपा है। इंदौर में मास्टर प्लान की तेईस सड़कें बनाने का ठेका दूसरी बार भी निरस्त। मास्टर प्लान की तेईस सड़कों के लिए दूसरी बार जारी टेंडर इंदौर नगर निगम ने दूसरी बार भी निरस्त कर दिया है। इन सड़कों के लिए अब तीसरी बार टेंडर जारी किए जाएंगे। निगम ने इन सड़कों के लिए चार अलग अलग पैकेज में टेंडर जारी किए थे। पहली बार जारी टेंडर चार निर्माण एजेंसीज के आपस में संगमत होकर टेंडर डालने की आशंका के चलते निरस्त कर दिए गए थे।
आयुष्मान योजना से कैंसर को मात दे रहे भारतीय इलाज कराने वाले सात करोड़ में से 25 लाख रोगी इसी बीमारी के। सितंबर 2018 में प्रारंभ आयुष्मान भारत योजना के छह साल पूरे हो गए। इसी कड़ी में केंद्र सरकार ने 29 अक्टूबर को 70 वर्ष से अधिक आयु के सभी लोगों को पांच लाख रुपए प्रतिवर्ष का अतिरिक्त बीमा कवर देना शुरू कर दिया। योजना के पिछले छह वर्ष के आंकड़े देखें तो कैंसर रोगियों के लिए ये योजना बड़ा संबल बनी। देश भर में अभी तक सात करोड़ से अधिक लोगों का उपचार इस योजना के अंतर्गत हुआ। इसमें 25 लाख कैंसर के हैं। स्पेशलिटी के हिसाब से उपचार कराने वाले का ये चौथा बड़ा आंकड़ा है। बारह थानों की पुलिस फोर्स, आठ बुलडोजर, प्रशासन ने खाली कराई स्कूल की पंद्रह हेक्टेयर जमीन। तहसील के पुनर्वास बड़ौदा स्थल पर सीएम राइज स्कूल के लिए चिन्हांकित भूमि से अतिक्रमण हटाने की कार्रवाई बुधवार को की गई। ये भूमि राजस्व विभाग में चरनोई भूमि के नाम से आवंटित थी, जिस पर दिन व प्रतिदिन छोटे छोटे मकान बनाकर फिर बड़े आकार में रूप दे दिया जाता था। सतवास तहसीलदार हरिओम ठाकुर ने कई बार अतिक्रमण करने वाले लोगों को नोटिस थमाया, इसके बावजूद अतिक्रमण को नहीं हटाया गया। इंदौर में सड़क पर चिपकाई कनाडा के पीएम जस्टिन ट्रूडो की तस्वीर। कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो की तस्वीर और वहां का झंडा इंदौर की सड़क पर चिपका नजर आया। कनाडा में मंदिरों और भारतीय नागरिकों पर हुए हमले के खिलाफ विरोध दर्ज कराने के लिए ये किया गया। कांग्रेस नेताओं ने सुबह रीगल चौराहे और गांधी प्रतिमा के आसपास सड़क पर पोस्टर चिपकाए थे। जिला कांग्रेस सेवा दल के कार्यकारी अध्यक्ष विवेक खंडेलवाल, गिरीश जोशी, देवेंद्र सिंह यादव ने विरोध दर्ज करवाने का अनोखा तरीका चुना। मध्य प्रदेश राजस्थान के बीच चीता परियोजना के लिए समिति गठित। मध्य प्रदेश और राजस्थान के बीच चीता संरक्षण परियोजना को सुचारू रूप से संचालित करने और चीता कॉरिडोर के विकास के लिए दोनों राज्यों ने एक संयुक्त प्रबंधन समिति का गठन किया। ये समिति चीता के संरक्षण, पर्यटन संभावनाओं और क्षेत्रों के विकास के लिए विस्तृत योजना बनाएगी। साथ ही ये हर तीन माह में अपनी रिपोर्ट दोनों राज्यों की सरकारों को सौंपेगी। भोपाल में रातें हुई ठंडी, 15 डिग्री पारा, 15 नवंबर के बाद पड़ेगी कड़ाके की ठंड। राजधानी भोपाल समेत प्रदेश के ज्यादातर क्षेत्रों में ठंड ने अपना असर दिखाना शुरू कर दिया। रातें लगातार ठंडी होने लगी हैं। राजधानी भोपाल का न्यूनतम तापमान 15 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। प्रदेश का सबसे ठंडा पचमढ़ी रहा। यहां न्यूनतम 11.2 डिग्री सेल्सियस तापमान दर्ज किया गया। इसी प्रकार प्रदेश के ज्यादातर जिलों में रात का तापमान 20 डिग्री सेल्सियस से नीचे दर्ज किया जा रहा है। प्रदेश में 10 औद्योगिक इकाइयों के प्रकरणों को मिली मंजूरी। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव की अध्यक्षता में निवेश संवर्धन पर मंत्री स्तरीय समिति की बैठक हुई। इसमें मेगा स्तर की औद्योगिक इकाइयों के 10 प्रकरणों को कस्टमाइज्ड पैकेज के रूप में स्वीकृति प्रदान की गई। उक्त परियोजनाओं में लगभग इक्कीस सौ करोड़ रुपए की पूंजी निवेश की संभावना है। प्रस्तावित परियोजनाओं से करीब 6,200 व्यक्तियों को सीधे रोजगार प्राप्त होने का अनुमान है।
पंद्रह दिन में डेंगू के चौवन मरीज सामने आए। डेंगू के मरीजों में लगातार बढ़ोतरी होती जा रही है। पिछले पंद्रह दिनों में चौवन नए मरीज सामने आए, जिसके बाद कुल डेंगू पॉजिटिव मरीजों की संख्या 230 तक पहुंच चुकी है। पिछले साल नवंबर तक 216 मरीज थे, जबकि 2022 में यह आंकड़ा सिर्फ इकहत्तर था। इस वर्ष अब तक के मामलों की संख्या पिछले दो सालों से अधिक हो चुकी है और नवंबर के अंत तक ये और भी बढ़ने की संभावना है। डेंगू के फैलने की मुख्य वजह अधिक बारिश के बाद जलभराव और मच्छरों का प्रजनन है। मलेरिया विभाग की लापरवाही और नगर पालिका की खराब फॉगिंग मशीन भी समस्या को बढ़ा रही है। नेपाल से एमबीबीएस करने वाले स्टूडेंट्स हो जाएं सावधान, भारत में प्रैक्टिस के लिए नहीं मिलेगा लाइसेंस। नेपाल में एमबीबीएस की पढ़ाई करने वाले और पढ़ने जाने वाले भारतीय छात्रों को सावधान होने की जरूरत है, नहीं तो उनका डॉक्टर बनने का सपना हमेशा के लिए अधूरा रह सकता है। नेपाल में इस वक्त एमबीबीएस के लिए एडमिशन की शुरुआत हो चुकी है, लेकिन एक्सपर्ट्स ने भारतीय छात्रों को चेतावनी दी है कि नेपाल के मेडिकल कॉलेज भारत में प्रैक्टिस करने के लिए जरूरी foreign medical graduate licence regulations 2021 के मानकों को पूरा नहीं कर रही हैं। भोपाल से पाटलिपुत्र के बीच दौड़ेगी अमृत भारत ट्रेन, सिर्फ स्लीपर और जनरल कोच रहेंगे। बिहार की ओर जाने वाली ट्रेन में भारी भीड़ उमड़ रही है। स्पेशल ट्रेन भी पूरी तरह से फुल है। ऐसे में भोपाल से पाटलिपुत्र के बीच अब अमृत भारत ट्रेन चलाने की तैयारी है। ये ट्रेन पूरी तरह से नॉन एसी होगी, सिर्फ स्लीपर और जनरल कोच होंगे। भोपाल रेल मंडल को उम्मीद है कि अमृत भारत ट्रेन के कोच दिसंबर में मिल जाएंगे। इसके बाद ट्रायल की प्रक्रिया शुरू होगी। एफसीआई को 10,700 करोड़ रुपए की पूंजी देने की मंजूरी, केंद्रीय कैबिनेट ने लिया फैसला। पीएम मोदी की अध्यक्षता में हुई कैबिनेट बैठक में मेधावी बच्चों की पढ़ाई के अलावा कैबिनेट ने कई और अहम फैसले लिए हैं। केंद्रीय मंत्री अश्विनी वैष्णव ने बताया कि खाद्यान्न की खरीद में एफसीआई की बहुत बड़ी भूमिका होती है। आज भारतीय खाद्य निगम को मजबूत करने का निर्णय भी लिया गया। कैबिनेट ने एफसीआई को 10,700 करोड़ रुपए की नई इक्विटी पूंजी देने का निर्णय लिया। पीएम विद्यालक्ष्मी योजना को मंजूरी, महज तीन परसेंट मिलेगा ऋण। केंद्र सरकार ने पीएम विद्यालक्ष्मी योजना को मंजूरी दे दी है। इसके तहत पढ़ाई के लिए बैंकों से 10 लाख रुपए तक का एजुकेशन लोन लिया जा सकेगा। योजना के तहत 8 लाख का सालाना आय वाले परिवार के बच्चों को महज तीन परसेंट ब्याज दर पर लोन मिलेगा। केंद्रीय मंत्री अश्विनी वैष्णव ने बताया कि साढ़े सात लाख तक के ऋण पर भारत सरकार पिछहत्तर परसेंट क्रेडिट गारंटी देगी। परिंदों की तरह आसमान में उड़ेंगे एक हजार लोग, उज्जैन में तीन माह तक चलेगा रोमांचक करतब। मध्य प्रदेश में लोग परिंदों की तरह आसमान में उड़ सकेंगे। महाकाल की नगरी उज्जैन में शुरू हो रहे स्काई डाइविंग फेस्टिवल में ये नजारा दिखाई देगा। ये रोमांचक करतब पूरे तीन माह तक चलेगा, जिसमें करीब एक हजार लोग शामिल हो सकते हैं। प्रदेश को एडवेंचर हब बनाने के लिए MP टूरिज्म ने ये पहल की है।
तीस नवंबर से पहले पेंशनर्स जरूर पूरा कर लें ये काम, नहीं तो रुक जाएगी पेंशन। पेंशनर्स के लिए केंद्र सरकार की ओर से गाइडलाइन जारी कर दी गई है। 80 साल से कम उम्र वालों के लिए जीवन प्रमाण पत्र एक से 30 नवंबर के बीच जमा किया जा सकता है। बुजुर्ग लाइफ सर्टिफिकेट ऑनलाइन ऑफलाइन जमा कर सकते हैं। अगर पेंशनर्स लास्ट डेट तक अपना लाइफ सर्टिफिकेट जमा नहीं करा पाते हैं तो अगले महीने से उनकी पेंशन रोक दी जाएगी। हालांकि लाइफ सर्टिफिकेट जमा होने के बाद पेंशन पेमेंट फिर से शुरू हो जाएगी। MP के गांधी सागर प्रोजेक्ट से ढाई लाख घरों को मिलेगा शुद्ध पेयजल, दिसंबर में आने लगेगा पानी। मध्य प्रदेश में लोगों को शुद्ध पानी उपलब्ध कराने की दिशा में एक अहम प्रोजेक्ट पूर्ण होने की कगार पर है। मंदसौर के गांधी सागर प्रोजेक्ट के दिसंबर में पूरा होने की संभावना है, जिससे ढाई लाख घरों को शुद्ध पेयजल मिलेगा। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने गांधी सागर समूह जल प्रदाय प्रोजेक्ट को वरदान बताते हुए कहा कि इससे न केवल ग्रामीणों को पेयजल मिलेगा बल्कि उनके जीवन स्तर में भी सुधार होगा।
तो ये थी आज की 25 फटाफट बड़ी खबरें। अगर आपको न्यूज पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। धन्यवाद।